Learners. In today's lecture, I am going to discuss about the anatomy of dicot and monocot stem. आज के इस लेक्चर में हम स्टडी करेंगे Anatomy और Anatomy में भी हम पार्टिकुलरली Dicot Monocot stem के बारे में स्टडी करेंगे। जैसा कि आप इस फर्स्ट डायग्राम में ही देख रहे हैं कि हमें ट्रांसवर्स सेक्शन नज़र आ रहे हैं। इस डायग्राम में हमें ट्रांसवर्स सेक्शन जो है वो नज़र आ रहा है स्टेम का। अब ध्यान से देखा जाए तो जिन लोगों को या जिन बच्चों को ये पता है कि ये फर्स्ट वाला सेक्शन Dicot stem का है कि Monocot का है और ये सेकंड सेक्शन क्या Dicot या Monocot stem का है, आप इसको कमेंट सेक्शन में ऐड कर सकते हैं। और जिन बच्चों को ये बात पता ना हो कि ये Dicot Monocot stem कौन सा है, वो इस लेक्चर को ध्यान से सुने। तो चलिए शुरू करते हैं anatomy of Dicot and Monocot stem. सबसे पहले अगर Dicot stem की बात करें तो पार्टिकुलरली यहाँ पर जो स्टेम हम डिस्कस करेंगे, ट्रांसवर्स सेक्शन डिस्कस करेंगे, वो सनफ्लावर का होगा, मतलब कि हेलियंथस एनुअस का सेक्शन जो है हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो भाई Dicot stem की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है कि सबसे बाहर outer most single layer epidermis की प्रेजेंट होगी। तो सबसे बाहर outer most single layer epidermis का प्रेजेंट है और एपिडर्मिस में हेयर्स का प्रेजेंस जो है वो देखा जाता है। और ये हेयर्स कैसे होते हैं, मल्टी सेलुलर हेयर्स क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे। इसी तरह से अगर हम बात करते हैं एपिडर्मिस के बाद जो नेक्स्ट लेयर प्रेजेंट होती है उसको हम क्या बोलते हैं, कॉर्टेक्स बोलते हैं। तो एपिडर्मिस के बाद जो नेक्स्ट लेयर यहाँ पर प्रेजेंट है जिसको क्या आप क्या बोलेंगे, कॉर्टेक्स। और कॉर्टेक्स जो है वो पैरेन्काइमेटस होता है, लेकिन कई बार कॉर्टेक्स जो है वो डिफ्रेंशिएटेड होगा, जैसे कि ये हाइपोडर्मिस और कॉर्टेक्स में डिफ्रेंशिएटेड होता है। अब जैसे कि सनफ्लावर है और सनफ्लावर ऑयल भी प्रेजेंट है, तो ऑयल कैविटीज़ कहाँ पर मिलती हैं, कॉर्टेक्स सेक्शन में ऑयल कैविटीज़ पाई जाती हैं। इसी तरह से कॉर्टेक्स के अंदर जो लेयर प्रेजेंट होती है उस लेयर को हम क्या बोलते हैं, एंडोडर्मिस बोलते हैं। कॉर्टेक्स के अंदर वाली लेयर को हम क्या बोलते हैं, एंडोडर्मिस बोलते हैं। और ये फीचर है Dicot stem का कि यहाँ पर एंडोडर्मिस में स्टार्च ग्रेन्स प्रेजेंट होते हैं। तो स्टार्च ग्रेन होने की वजह से आप कॉर्टेक्स या सॉरी एंडोडर्मिस को और क्या बोलते हैं, आप यहाँ पर बोलते हैं स्टार्च शीथ बोलते हैं। तो यहाँ पर आप क्या बोलते हैं, स्टार्च शीथ भी बोलते हैं। क्लियर है। इसी तरह से एंडोडर्मिस के अंदर का जो लेयर होगा उस लेयर को हम क्या बोलते हैं, पेरिसाइकल। एंडोडर्मिस के अंदर जो लेयर आती है उस लेयर को हम क्या बोलेंगे, पेरिसाइकल बोलेंगे। और अगर पेरिसाइकिल की बात करें तो ये भी सिंगल लेयर है। अब क्योंकि सनफ्लावर की बात हो रही है तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना है कि पेरिसाइकिल में स्क्लेरेनकाइमेटस पैचेस की फॉर्म में ये क्या होता है, प्रेजेंट होता है। तो आप प्लीज़ पेरिसाइकिल का ध्यान रखना है कि पेरिसाइकिल जो है in the form of sclerenchymatous patches क्या होगा, यहाँ पर प्रेजेंट होगा। अब पेरिसाइकिल के अंदर अगर ध्यान से देखा जाए तो यहाँ पर हमें वैस्कुलर बंडल की प्रेजेंस मिलती है। और ये जो वैस्कुलर बंडल होते हैं ये किस तरह के वैस्कुलर बंडल होते हैं, ये होते हैं कनजॉइंट, साथ में कैसे होते हैं कोलेटरल, और साथ में कैसे होते हैं ओपन, और साथ में कैसे होते हैं endarch type of vascular bundle present होते हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट फीचर क्या है कि यहाँ पर जो ring arrangement of vascular bundle है that is the characteristic feature of the Dicot stem. तो ये प्लीज़ आपने ध्यान रखना है, ये कई बार क्वेश्चन जो है वो आपके नीट या बाकी के एंट्रेंस में, मेडिकल एंट्रेंस में पूछा जा चुका है। इसी तरह से अगर हम यहाँ पर देखने की कोशिश करते हैं कि सेंटर में, तो सेंटर में प्रेजेंट होती है पिथ। सेंटर में पिथ की प्रेजेंस जो है वो देखने को मिलती है। और पिथ का जो मेन फंक्शन होता है वो एक्चुअल में storage of the food material या गम रेजिन टैनिन की स्टोरेज के साथ डील करता है। इसी तरह से अगर हम इसका एक एलेबोरेटेड सेक्शन देखते हैं सनफ्लावर का, तो आप देखिए जैसा कि अभी बताया गया कि सिंगल लेयर एपिडर्मिस है और एपिडर्मिस के ऊपर मल्टी सेलुलर हेयर्स की प्रेजेंस देखी जा रही है। अगर कॉर्टेक्स की हम बात करते हैं तो कॉर्टेक्स यहाँ पर दो पार्ट में डिवाइडेड नज़र आ रहा है, जैसे कि हमें हाइपोडर्मिस नज़र आएगा और हाइपोडर्मिस जो है वो यहाँ पे कोलन काइमा का बना हुआ है और नेक्स्ट जो कॉर्टेक्स का लेयर है वो क्लोरन काइमा का बना हुआ है। और अगर आप ध्यान से देखें तो कॉर्टेक्स में आपको नज़र आ रही है ऑयल कैविटी जो है वो नज़र आ रही है। इसी तरह से कॉर्टेक्स की जो इनर लेयर है उस लेयर को आप क्या बोलते हैं, एंडोडर्मिस बोलते हैं। और एंडोडर्मिस कैसा होता है, इसमें प्रेजेंट होती है स्टार्च शीथ की प्रेजेंस होती है। इसी तरह से नेक्स्ट लेयर पेरिसाइकिल का नज़र आ रहा है और ये जो पेरिसाइकिल का लेयर है ये किस चीज़ का बना हुआ है, स्क्लेरेनकाइमा का, और ये पैचेस की फॉर्म में प्रेजेंट है। इसी तरह से नेक्स्ट हम वैस्कुलर बंडल देख रहे हैं तो वैस्कुलर बंडल कैसा है, ये वैस्कुलर बंडल कनजॉइंट है। कनजॉइंट इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जाइलम और फ्लोएम एक रेडियस पर प्रेजेंट हैं। क्योंकि जाइलम और फ्लोएम एक रेडियस पर प्रेजेंट हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं, कनजॉइंट बोलते हैं। और साथ में आप देख रहे हैं कि फ्लोएम आउटर साइड है और जाइलम इन साइड प्रेजेंट है। फ्लोएम बाहर की तरफ है और अंदर की तरफ पिथ की तरफ जो है वो हमारा जाइलम प्रेजेंट है। और आप अगर यहाँ पर येलो कलर का पैच देख रहे हैं तो ये है प्रेजेंस ऑफ कैम्बियम।
तो किस तरह के वैस्कुलर बंडल होंगे? कनजॉइंट होंगे, कोलेट्रल होंगे, साथ में कैम्बियम की वजह से open type of vascular bundle देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर जाइलम की जो कंडीशन है वो कौन सी आती है? एंडार्क कंडीशन देखने को मिलती है। तो भाई एंडार्क में क्या होगा कि प्रोटोजाइलम जो है that is towards the pith और metaxylem towards the periphery present होता है। और सेंटर में पिथ का प्रेजेंस देखी गई है, जो कि अभी बताया गया कि पैरेन्काइमा का बना होगा। बाकी secondary growth is the characteristic feature of the Dicot stem. तो Dicot stem का ये फीचर है कि इनके केस में सेकेंडरी ग्रोथ प्रेजेंट होती है। तो प्लीज़ ध्यान रखना है कि secondary growth is present in case of Dicot stem. तो ये Anatomy of Dicot stem जो है that is cover up. इसी तरह से नेक्स्ट हम चलेंगे Anatomy of Monocot stem. तो पार्टिकुलरली यहाँ पर जो Monocot stem का ट्रांसवर्स सेक्शन डिस्कस करेंगे that is about the Zea mays. तो मेज का डायग्राम जो है वो यहाँ पर देखने को आपको मिलेगा और इसी को हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। जैसा कि आप डायग्राम में ही देख रहे हैं कि आउटर मोस्ट लेयर जो प्रेजेंट है उस लेयर को हम क्या बोलते हैं? एपिडर्मिस बोलते हैं। लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हेयर्स यहाँ पर कैसे हैं? एब्सेंट हैं। हाँ, कई बार स्टोमेटा की प्रेजेंस जो है वो एपिडर्मिस पर देखी गई है। इसी तरह से एपिडर्मिस के बाद जो नेक्स्ट लेयर यहाँ पर प्रेजेंट होती है उस लेयर को आप क्या बोलते हैं? हाइपोडर्मिस बोलते हैं। और जिया मेज का ये फीचर है कि यहाँ पर हाइपोडर्मिस जो है वो स्क्लेरेनकाइमा का बना होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि जो भी हाइपोडर्मिस है वो किसका बना होगा? स्क्लेरेनकाइमा का, मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना है कि जिया मेज, क्योंकि ये एक Monocot है, तो Monocot के केस में जो ग्राउंड टिश्यू होता है, आप प्लीज़ ध्यान रखें कि ग्राउंड टिश्यू अनडिफरेंशिएटेड होता है। मतलब अगर आप सोचेंगे कि इसमें कॉर्टेक्स या एंडो या पेरिसाइकल मिलेगा तो इस तरह से, या पिथ वगैरह मिलेगी तो इस तरह से नहीं होता है। जो भी ग्राउंड टिश्यू है पैरेन्काइमेटस जरूर होगा लेकिन अनडिफरेंशिएटेड होता है। So point to be remember that undifferentiated type of ground tissue is the characteristic feature of the monocot stem. Very very important. इसी तरह से अब आप अगर वैस्कुलर बंडल या वैस्कुलर टिश्यूज़ को देखो तो आप कैसे वैस्कुलर टिश्यूज़ आपको नज़र आ रहे हैं, यहाँ पे scattered type of vascular bundles नज़र आ रहे हैं जो कि ग्राउंड टिश्यू में स्कैटर्ड फॉर्म में दिख रहे हैं। और जो वैस्कुलर बंडल होते हैं वो किस तरह से होगा, इसमें वैस्कुलर बंडल यहाँ पर भी कैसा होता है, कन जॉइंट होता है। कैसा होता है, कन जॉइंट होता है और साथ में कोलेट्रल होगा। जैसे कि मैं थोड़ा सा बता दूं कि वैस्कुलर बंडल कैसा होता है, भाई ऊपर की तरफ फ्लोएम की प्रेजेंस देखी जाती है और नीचे की तरफ जाइलम की प्रेजेंस होती है। तो अगर जाइलम की बात करें तो यहाँ पर जो जाइलम मिलता है उसमें सबसे पहले क्या होगा, यहाँ पे मेटाजाइलम होगा और फिर प्रोटोजाइलम होगा। और सबसे बड़ी बात कि यहाँ पर एक कैविटी भी मिलती है जिसको कि आप लाइसोजीनियस कैविटी बोलते हैं, जो कि वाटर फिल्ड कैविटी होती है और वैस्कुलर बंडल में कैम्बियम की प्रेजेंस नहीं देखी जाती है। तो ध्यान रखना है कि इस, इसका मतलब कि जो सेकेंडरी ग्रोथ है वो Monocot stem में क्या होगी, एब्सेंट होगी, क्योंकि वैस्कुलर बंडल कैसे होते हैं, इसमें closed type of vascular bundle जो है वो देखने को मिलते हैं। इसी तरह से अगर इस डायग्राम को थोड़ा सा एलेबोरेट करके यहाँ पर देखा जाए, ट्रांसवर्स सेक्शन जो है वो देखा जाए तो देखिए आउटर मोस्ट एपिडर्मिस है और उसके बाहर क्यूटिकल है। एपिडर्मिस के बाद आपको हाइपोडर्मिस नज़र आ रहा है और हाइपोडर्मिस जो है वो स्क्लेरेनकाइमा का बना हुआ है। उसके बाद आपको ग्राउंड टिश्यू नज़र आ रहा है। This is all about the ground tissue. और ग्राउंड टिश्यू में आपको वैस्कुलर बंडल स्कैटर्ड फॉर्म में नज़र आ रहे हैं। तो वैस्कुलर बंडल में ध्यान रखना है स्क्लेरेनकाइमेटस बंडल शीथ की प्रेजेंस देखी जाती है। उसके बाद अगर हम देखें तो ये बाहर की तरफ फ्लोएम है जो आपको ब्लूइश कलर में नज़र आ रहा है, और यहाँ पर जो पिंक कलर में नज़र आ रहा है ये हमारा मेटाजाइलम है और ये हमारा प्रोटोजाइलम है, और यहाँ पर हमें नज़र आ रही है लाइसोजीनियस वाटर कैविटी। तो यहाँ पे लाइसोजीनियस वाटर कैविटी है जो कि प्लीज़ ध्यान रखें कि प्रोटोजाइलम प्लस पैरेन्काइमा के डिसोल्यूशन की वजह से बनती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि यहाँ पर लाइसोजीनियस कैविटी की जो फॉर्मेशन होती है वो कैसे होती है। अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछे तो लाइसोजीनियस कैविटी या वाटर फिल्ड कैविटी की फॉर्मेशन डिसोल्यूशन से होती है। किसकी डिसोल्यूशन होगी? एक तो हमारे प्रोटोजाइलम की डिसोल्यूशन होगी और साथ में पैरेन्काइमा सेल्स का डिसोल्यूशन देखा जाता है। तो यहाँ पर ये आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है कि किस तरह के vascular bundle, conjoint collateral closed type of vascular bundle, they are present in case of the monocot stem. इसी तरह से ये आपको कंपैरेटिव में भी यहाँ पे नज़र आ रहा है, प्रीवियस डायग्राम ही है, ये ओवरऑल डायग्राम है Monocot stem का, जिया मेज का है, और यहाँ पर एक पर्टिकुलर सेक्शन लेकर बात की गई है जो प्रीवियस यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है। इसी तरह से अब थोड़ा सा डिफरेंस, क्योंकि this is very very important, differences के ऊपर कई बार क्वेश्चन आता है, तो Monocot stem और Dicot stem में क्या डिफरेंस है Anatomy में, वो देखने की कोशिश करनी है कि Dicot stem में अगर आप ध्यान से देखो तो एपिडर्मिस भी प्रेजेंट होगा, कॉर्टेक्स, एंडो, पेरिसाइकल, पूरा स्टीलर सिस्टम और पिथ की प्रेजेंस देखी जाती है। लेकिन Monocot stem में स्टेम अनडिफरेंशिएटेड होगा इंटरनली, ना तो आपको कॉर्टेक्स, ना ही एंडो, ना पेरिसाइकल और ना ही पिथ क्लियर कट नजर आएगी। इसी तरह से Dicot stem में अगर हाइपोडर्मिस की बात करते हैं तो ये कोलन काइमा का बना होता है, लेकिन Monocot stem में अगर हाइपोडर्मिस की बात करते हैं तो ये स्क्लेरेनकाइमा का बना होता है, और ये क्वेश्चन आपके नीट में पूछा जा चुका है। वैस्कुलर बंडल की प्रेजेंस देखी जाए तो vascular bundle arranged in ring, ring arrangement of vascular bundle Dicot stem का फीचर है।
जबकि वैस्कुलर बंडल स्कैटर्ड फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं Monocot stem में। जो भी पेरेन्काइमेटस ग्राउंड टिश्यू उसमें स्कैटर्ड फॉर्म में आपको बंडल्स नज़र आएंगे। जो भी पेरेन्काइमेटस मेडुलरी रेज हैं वो आपको नज़र आती हैं वैस्कुलर बंडल के इन बिटवीन, जबकि Monocot stem में मेडुलरी रेज एब्सेंट होंगी। बंडल शीथ की बात करें तो भाई Dicot stem में बंडल शीथ क्या होती हैं, एब्सेंट होती हैं। Dicot stem में बंडल शीथ क्या होंगी, एब्सेंट होंगी। जबकि बंडल शीथ की प्रेजेंस देखी जाए तो बंडल शीथ स्क्लेरेन्काइमा का बना होता है और ये Monocot stem में प्रेजेंट होता है। वैस्कुलर बंडल कैसे होते हैं, कंजॉइंट, कोलेट्रल या बाइकोलेट्रल भी हो सकते हैं। डार्क और open type of vascular bundle Dicot stem में होते हैं। जबकि Monocot stem में जो भी वैस्कुलर बंडल हैं वो कैसे होंगे भाई, कंजॉइंट होंगे, कोलेट्रल होंगे, कॉन्सेंट्रिक भी हो सकते हैं एंड डार्क भी हो सकते हैं और साथ में क्लोज भी हो सकते हैं। जो वास्कुलर बंडल हैं वो ज़्यादातर पॉलीगोनल नज़र आते हैं आपको ट्रांसवर्स सेक्शन में, और Monocot stem में vascular bundle they are numerous. इसी तरह से Dicot stem में जाइलम वेसल्स लिमिटेड नंबर में होंगे, जबकि Monocot stem में जो जाइलम वेसल्स है वो जनरली ओवल नज़र आते हैं। इसी तरह से अभी जस्ट मैंने अभी आपको बताया कि लाइसोजीनियस कैविटी, तो लाइसोजीनियस कैविटी Monocot में प्रेजेंट होगी और Dicot के केस में लाइसोजीनियस कैविटी क्या होती है, एब्सेंट होती है। अगर फ्लोएम की बात करें तो फ्लोएम में सीव ट्यूब, कंपेनियन सेल और फ्लोएम पेरेन्काइमा प्रेजेंट होता है Dicot stem में, और Monocot stem में अगर देखा जाए तो भाई फ्लोएम पेरेन्काइमा की एब्सेंस देखी जाती है। हाँ, सीव ट्यूब कंपेनियन सेल होंगे लेकिन फ्लोएम पेरेन्काइमा Monocot stem में क्या होता है, absent. So this is very very important, that is you should know about the difference between the Dicot stem and Monocot stem. ये डिफरेंस जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको ये दोनों क्लियर कट पता होना चाहिए कि कौन-कौन से डिफरेंसेस जो हैं या आइडेंटिफिकेशन फीचर्स जो हैं वो Dicot और Monocot stem की पाई जाती हैं। तो इसी के साथ ये लेक्चर यहीं पे क्लोज करते हैं। Thank you so much. जो भी आपको पीडीएफ है वो आपको इस लेक्चर के या वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, और कोई भी इंक्वायरी हो या कोई भी डाउट या क्वेश्चन हो वो आप कमेंट सेक्शन में ऐड कर सकते हैं। So thank you so much.